आज हमारा थर्टी नाइन डे है कंसिस्टेंट स्टडी का, और मैं ये कंसिस्टेंट स्टडी आपकी इंश्योर करना चाहता हूँ। आपकी सक्सेस के लिए दो सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ें हैं। पहला कंसिस्टेंसी इन स्टडीज़, दूसरा एक सही डायरेक्शन। डायरेक्शंस मैं आपको दे रहा हूँ कि किस तरह से किस राह पर चल के आपका सिलेक्शन होगा। कंसिस्टेंसी आपको मेंटेन करनी है। इस कंसिस्टेंसी के लिए ही मैं डेली आपको एक पर्पस देता हूँ, लाइफ पर्पस, जिसको आपको सुबह से लेकर शाम तक कंप्लीट करना होता है। लेकिन मैं इसमें एक स्टेप और आगे लेना चाहता हूँ आप लोगों के लिए कि मैं इंश्योर कर सकूँ कि अगले दो महीने आपकी कंसिस्टेंसी हो पढ़ाई के अंदर। तो मेरी तरफ से आप लोगों के लिए एक इनिशिएशन है, यह है वर्चुअल लाइब्रेरी का इनिशिएशन। बहुत छोटी सी चीज़ है, बहुत बेसिक सी चीज़ है। कई लोग यहाँ पर ऐसे भी होंगे जिनके पास कोई रिसोर्सेज नहीं होगी, जो लाइब्रेरी नहीं जा पाते होंगे, घर पे ही बैठ के पढ़ रहे होंगे, जो आसपास कोई कोचिंग नहीं होगी जिनके, वो अपने गांव से अपने शहर से बैठ के पढ़ रहे होंगे। उन्हें एनवायरनमेंट ही नहीं पत-, पता कि कैसा होता है पढ़ाई का एनवायरनमेंट। तो ये एनवायरनमेंट मैं आपको देना चाहता हूँ। मैं आप लोगों को डेली टॉपिक्स देता हूँ करने के लिए और आप उसको करते हो। आज मैं अपनी तरफ से पहल करना चाहता हूँ कि जो टॉपिक्स मैं आपको दे रहा हूँ, मैं भी उन टॉपिक्स को करूँ, क्योंकि टॉपिक्स वही है, टेक्निकल वही है। आप ssc के लिए पढ़ रहे हो, मैं किसी और एग्जाम के लिए पढ़ रहा हूँ, लेकिन टेक्निकल तो वही पढ़ना पड़ेगा, वही टॉपिक्स होंगे, वही सब्जेक्ट्स होंगे। तो मेरी तरफ से इनिशिएशन ये है कि रात बारह बजे से मैं एक कम्युनिटी पोस्ट डाल दूंगा और फिर सब अपने अपने अकॉर्डिंग पढ़ाई करेंगे, मैं भी अपने अकॉर्डिंग पढ़ाई करूंगा, और जिस टाइम पे मेरा जो भी टॉपिक कंप्लीट होगा मैं वहाँ पर अपडेट करूंगा। जैसे, जैसे आज ट्रांसपोर्ट का टॉपिक है ज्योमेट्रिक डिज़ाइन, तो मैं ज्योमेट्रिक डिज़ाइन पढ़ूंगा, उसके क्वेश्चन, क्वेश्चन करूंगा, sscje के, ESE के क्वेश्चन करूंगा, और जब ये मेरा कंप्लीट हो जाएगा, तो जैसे मान लो मेरा दो बजे, रात के दो बजे कंप्लीट हुआ, तो मैं डालूंगा वहाँ पे ज्योमेट्रिक डिज़ाइन कंप्लीटेड। अगर जो मैं उसके साथ कुछ डिटेल्स भी देना चाहूँ कि sscje के क्वेश्चन हो गए या फिर ESE के क्वेश्चन हो गए, मैं सिर्फ इतना लिख के वहाँ पे पोस्ट कर दूंगा। ये मेरी तरफ से इनिशिएशन होगा कि मैं आपको जो काम कर रहा हूँ मैं खुद दे रहा हूँ, मैं खुद भी कर रहा हूँ उसको कंप्लीट, और आपको भी उसको करना है, क्योंकि दो महीने बच गए हैं सिर्फ पढ़ाई के लिए। अब आप टाइम वेस्ट नहीं कर सकते अपना, जो काम मिल रहा है उसको डेली करना ही पड़ेगा आपको। तो आप सभी की भी इस वर्चुअल लाइब्रेरी में फ्री एंट्री है, बस कुछ रूल्स रहेंगे इसके। एंट्री आपकी बिल्कुल फ्री है, लेकिन रूल्स ये हैं इसके कि साइलेंस मेंटेन करके रखनी है। साइलेंस मतलब जो हमारी लाइब्रेरी होती है, हम आपस में किसी से बात नहीं करते हैं, हम ऐसा नहीं देखते कि कौन कितना पढ़ रहा है कितना नहीं पढ़ रहा है। सिंपल सी बात, मैंने अपना अपडेट किया कि हाँ मैंने ये पढ़ लिया, किसी और बच्चे ने अपना अपडेट किया, उसने ये पढ़ लिया। आपस में बात नहीं करनी यहाँ पे कि भाई तूने इतना पढ़ लिया, कैसे पढ़ लिया, क्या पढ़ लिया, नहीं, किसी को किसी और से मतलब नहीं है, हमें खुद को ट्रैक करना है।
एक होता है ना कि सुबह से शाम तक आपको काम दिया, लेकिन आपने क्या किया, एक टॉपिक किया, कौन है देखने वाला, कोई नहीं, ना आप देखने वाले ना दूसरा देखने वाला। यहाँ पर एक अथॉरिटी बनेगी कि हाँ आपको सुबह से लेकर शाम तक करना है, एक मोटिवेशन बना बना रहेगा, आपका रिकॉर्ड होगा कि कल मैंने इतना टॉपिक कर लिया था। तो सिर्फ अपने आप को देखना है वहाँ पे कि आपने कितने बजे तक क्या कर लिया, एक ट्रैक होगा इससे। जैसे रात आपने दो बजे तक कोई टॉपिक कर लिया, उसके बाद अगला टॉपिक आपने डाला शाम के पाँच बजे, बीच में क्या किया, ये कोई आपसे नहीं पूछेगा, आप खुद से पूछोगे कि बीच में मैंने क्या किया, ये मैंने टॉपिक क्यों नहीं कंप्लीट किए। तो आप सभी का welcome है मेरी वर्चुअल लाइब्रेरी के अंदर। बस साइलेंस मेंटेन रखना है यहाँ पे, अपना अपडेट करना और फिर वापस पढ़ने लग जाना, सिंपल सी बात। अब आते हैं आज के स्केड्यूल के ऊपर। दूसरी बात, स्माइल करते रहो, हम इम्प्रूव कर रहे हैं, डेली इम्प्रूव कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं और इम्प्रूव भी कर रहे हैं, तो इसलिए स्माइल करते रहो। चलो आज का स्केड्यूल स्टार्ट करते हैं। जॉब वाले, एम टेक वालों के लिए और फुल टाइम स्टूडेंट्स, बिल्कुल वैसा ही है। अवेयरनेस, जनरल इंटेलिजेंस करनी है एक घंटा, इसके क्वेश्चंस आपको करने हैं, कहीं से भी कर सकते हो, ये मैटर नहीं करता कि कौन सी बुक अच्छी है कौन सी बेकार है, नहीं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करो, नए क्वेश्चन करो, बस एक घंटा प्रैक्टिस करनी है आपको जनरल इंटेलिजेंस। और वो क्वेश्चन ज़्यादा प्रैक्टिस करने हैं जिनमें आपको दिक्कत हो रही है, जैसे सीक्वेंस वाले हैं उनमें दिक्कत हो रही है तो उनको ज़्यादा करो प्रैक्टिस। करंट अफेयर्स आपको पढ़ना है आधा घंटा, और जो फुल टाइम स्टूडेंट्स हैं उसको फोर्टी फाइव मिनट से एक घंटा पढ़ना है जनवरी से अगस्त तक के, और साथ में सितंबर का भी जो डेली का डेली चल रहा है। जन जी के पी वाई क्यूज़ करने हैं आपको, जो एम टेक वालों को थर्टी मिनट करने हैं और जो फुल टाइम स्टूडेंट है उनको वन आवर प्लस पढ़ना है। जी के में क्या करना है, महाजनपदास पढ़ना है, ये आपके नोट्स में होंगे, आपने शॉर्ट नोट्स भी बना लिए होंगे क्योंकि अब तक ये रिवीजन चल रहा है, ये आपको करना है। दूसरा ड्रेनेज सिस्टम बहुत बड़ा है, इसके अंदर गंगा भी है, ब्रह्मपुत्र भी है, इसके अंदर आपके पास पेनिनसुलर रिवर्स हैं, वेस्ट फ्लोइंग, ईस्ट फ्लोइंग, ये सब है, आपको रिवाइज करना है वापस से। तीसरा polity, polity के अंदर यूनियन जुडिशरी है, ये करना है आपको, नोट्स आपको दे रखे हैं, प्लस जिनका रिवीजन है वो क्या करेंगे, महाजनपदास को ब्लैक बुक है एक, उसके अंदर से इसके क्वेश्चंस करेंगे, ऐसी ड्रेनेज सिस्टम के क्वेश्चन करेंगे और यूनियन, यूनियन जुडिशियरी के क्वेश्चन करोगे ब्लैक बुक से। अब ब्लैक बुक कहाँ पे है, क्या है, टेलीग्राम चैनल है, टेलीग्राम चैनल के अंदर the GS drive है, GS ड्राइव के अंदर ब्लैक बुक नाम से एक बुक पड़ी है, उसके अंदर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं ssc के, वो आपको करने हैं। अगर आपने नहीं पढ़ा तो पहले आप नोट से पढ़ेंगे, और अगर जो आप पढ़ लिया तो प्रैक्टिस करने के लिए ब्लैक बुक का यूज़ करोगे। तो ये हो गया जीके का। टेक्निकल के लिए आपको पढ़ना है, आपको मैंने बताए थे आज पचास मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक, तो अब अगले दो महीने हम इन पचास टॉपिक को करेंगे प्लस रिवीजन भी करेंगे, तो इसलिए दो टॉपिक एक दिन में करेंगे। अब ये आपके ऊपर ज़्यादा बर्डन भी नहीं पड़ेगा क्योंकि पांच टॉपिक्स हम डेली कर रहे थे तो ऐसा लग रहा था आपको कि ये कंप्लीट नहीं हो पा रहा। तो अब सिर्फ तीन टॉपिक्स हैं, तीन टॉपिक्स में भी सिर्फ दो टॉपिक्स बड़े हैं, एक टॉपिक छोटा है, ताकि आप इसको अच्छे से कंप्लीट कर सको, क्योंकि ज़्यादा काम मिल रहा है, कुछ भी नहीं कर पा रहे हो, कुछ फ़ायदा नहीं है, इसलिए अब मैंने काम को कर दिया कम। तो आपको क्या करना है, ट्रांसपोर्ट के अंदर ज्योमेट्रिक डिज़ाइन आपको पढ़ना है।
नोट से पढ़ना है, PREVIOUSYEAR करना है, जहाँ से भी मिले PREVIOUSYEAR कर लो। सबसे पहले तो sscje के ही करने हैं, नोट से भी पढ़ना है उसको और आपको PREVIOUSYEAR क्वेश्चन भी करने हैं। स्टील के अंदर टेंशन मेंबर, सबसे पहले sscje के PYQ करने की कोशिश करना, ठीक है। उसके बाद आपको नोट्स दे रखे हैं, उसमें से भी पढ़ सकते हो आप, लेकिन बस यह है कि ये दोनों जो हैं कॉन्सेप्चुअल, कॉन्सेप्चुअली स्ट्रॉन्ग करने हैं आपको, क्योंकि मैंने जो 50 टॉपिक्स आपको दिए थे वो कॉन्सेप्चुअल टॉपिक्स हैं, उन सबको आपको अच्छे से करना है, सिर्फ क्वेश्चन ही नहीं करने, उनके कॉन्सेप्ट भी सीखने हैं। तो ये दोनों हैं कॉन्सेप्ट सीखने के लिए। सॉइल का अर्थ प्रेशर मैंने रखा है, ये आप sscje का PYQ करोगे। उसके अंदर क्या है, बेसिक बेसिक छोटी छोटी चीज़ें हैं कि एक्टिव अर्थ प्रेशर क्या होता है, पैसिव अर्थ प्रेशर क्या होता है, कैसे निकालते हैं, फोर्स कैसे निकालते हैं, प्रेशर कैसे निकालते हैं। ये बहुत छोटी सी चीज़ें हैं, ये आप PREVIOUSYEAR क्वेश्चन से भी करोगे हो जाएंगे। अगर वहाँ पे कम है तो YCT से थोड़े से क्वेश्चन कर लेना। मेन इंपॉर्टेंट है ये, इनके आप कॉन्सेप्ट सीखोगे और इसको आप PYQ से करोगे। तो सिंपल सी बात है, ज़्यादा काम टफ नहीं है। ये दोनों को आपको सीखना है पूरे दिन में और सोइल के सिर्फ PYQ करने हैं। तो ये है आज का काम। प्लस आपको अगर कोई पर्सनल डाउट हो तो आप INSTAGRAM पर मुझे मैसेज कर सकते हो, THE CIVILBanda, या फिर नीचे यूट्यूब आप कमेंट सेक्शन में भी बोल सकते हो। तो वर्चुअल लाइब्रेरी आप सबकी सभी के लिए आज से ही ओपन है। आप वहाँ पर अपना जो भी आप प्रोग्रेस है सिर्फ वही लिखोगे कि आपने आज के काम में से कितना काम कर लिया, कितना काम मतलब आज आपने 1 बजे तक ये काम कर लिया, उसके बाद आपने पढ़ाई करी, फिर 3 बजे आपका दूसरा टॉपिक कंप्लीट हुआ, तो सिर्फ वो टॉपिक अपडेट करोगे। फालतू की चीज़ें ना लिख नहीं लिखोगे तो ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि उससे क्या होगा, नॉइज़ क्रिएट होगा। जैसे लाइब्रेरी में नॉइज़ क्रिएट होता है ना, ऐसे नॉइज़ क्रिएट होगा। तो सिर्फ काम की बात लिखनी है कि मैंने ये टॉपिक कर लिया, जो टॉपिक दिया था, तीसरा टॉपिक कर लिया मैंने, चौथा टॉपिक कर लिया, बस इतना। आपस में बात नहीं करनी है और खुद इतना बड़ा कुछ नहीं लिखना है और इरिलेवेंट चीज़ें नहीं लिखनी है कि जो टॉपिक से अलग चीज़ है, आपने कुछ मैसेज लिख दिया वहाँ पे, वो नहीं करना है, वो मैं डिलीट कर दूंगा, ठीक है। तो सिर्फ इतना ही करना है, लाइब्रेरी के अंदर साइलेंस मेंटेन रखना है। सो ये इनिशिएशन है आप सभी के लिए और मैं इसका पार्ट खुद से हूँ और मैं भी आज इसमें पार्टिसिपेट करूँगा। So that's all for this video. Smile करते रहो, हम इंप्रूव कर रहे हैं। Thank you.